अमेठी प्रशासन इन दिनों लगातार बड़ी कार्यवाही करने में लगा हुआ है। एक तरफ जहाँ भू माफियाओं के द्वारा अवैध रूप से कब्जा की गई सरकारी एवं गरीबों की भू संपत्तियों को भू माफियाओं के चंगुल से छुड़ाने का कार्य प्रशासन कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ अपराधियों के द्वारा अपराध से अर्जित की गई अवैध संपत्तियों को जिला प्रशासन के द्वारा चौदह एक के तहत कार्यवाही करते हुए सीज और कुर्की की कार्यवाही की जा रही है। यहाँ तक कि अपने जनपद ही नहीं बल्कि आसपास के जनपदों में जाकर पुलिस एवं राजस्व की टीम कुर्की की कार्यवाही कर रही है। ताजा मामला सुल्तानपुर जिले के कोतवाली देहात थाना क्षेत्र अंतर्गत ग्राम पकड़ी का है, जहाँ पर जिलाधिकारी अमेठी के वाद संख्या 523 बटे 2023 के अंतर्गत अपराधी राजेश जायसवाल की भू संपत्ति धारा चौदह एक अधिनियम गिरोह बंद समाज विरोधी क्रियाकलाप निवारण अधिनियम के अंतर्गत लगभग एक करोड़ तेईस लाख रुपए की अवैध संपत्ति को कुर्क किया गया है। इस दौरान थानाध्यक्ष पीपरपुर संदीप राय के साथ राजस्व कर्मी एवं भारी मात्रा में पुलिस तथा पुलिस क्षेत्राधिकारी लल्लन सिंह मौके पर मौजूद रहे। सीओ अमेठी ने बताया कि इस शराब माफिया के खिलाफ अमेठी जिले में मुकदमा पंजीकृत था और अमेठी जिलाधिकारी राकेश कुमार मिश्र तथा पुलिस अधीक्षक डॉक्टर इला मारन जी के संयुक्त प्रयास से आज यह कुर्की की गई है। इसी मामले में शराब माफिया राजेश जायसवाल की एक करोड़ नौ लाख रुपए कीमत के गोदाम की पहले भी कुर्की की जा चुकी है। आज यह जो कुर्की की गई है, इसकी कीमत एक करोड़ तेईस लाख रुपए है। ऐसे में शराब माफिया के द्वारा यह अपराध अर्थात शराब अवैध रूप से शराब बेचकर अर्जित की गई यह संपत्ति आज कुर्क की गई है।
वाद संख्या पाँच सौ उनतीस बटे दो हज़ार तेईस, अमेठी में पंजीकृत मुकदमा अपराध संख्या दो हज़ार दो सौ छब्बीस बटा इक्कीस, धारा दो तीन एक गिरोहबंद एवं समाज विरोधी क्रियाकलाप निवारण अधिनियम के तहत जो शराब से अर्जित की गई थी संपत्ति, ये आज कुर्क की गई।
कितने इसका जो है
इसमें गाटा संख्या 116 में पाँच दशमलव एक तैंतीस हेक्टेयर और गाटा संख्या 116 में पाँच सौ पाँच दशमलव एक सौ तीस हेक्टेयर, जिसकी कीमत लगभग एक करोड़ तेईस लाख रुपए है, इसको सीज किया गया है।
इससे पहले भी इसके ऊपर कुछ कार्रवाई की गई?
इसी मामले में एक गोदाम का आधा पार्ट्स एक करोड़ लगभग नौ लाख रुपए का पहले सीज किया जा चुका है।